नमस्कार दोस्तों स्क्रीन पर आप देख रहे हैं आमला खुर्द स्टेशन का वर्ष 2023 के अप्रेल महीने का नजारा अभीजी जी भावसार के द्वारा बहु मुल्य अपडेट यहाँ भेजी गई थी उस समय यहां के जो प्रारंभिक रूप से कार्ये चल रहे थे इनका की जा रही काफी महत्वपूर्ण यह सेक्षन है लगभग 55 किलोमेटर इसकी लंबाई है खंडवा से लगा के आमला खुर्द तक जिसमें की गुडी मोर्दर टाकल और जीरवन इस्टेशन है यहाँ पर सभी जगह उपर एक एक प्लेटफार्म बनाय जा रहे हैं यहाँ आ जारा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ पर यातरी सुविधाओं के लिए कार्य चल रहे हैं प्लेटफार्मों के निर्मान कार्य यहाँ पर चल रहे हैं साती स्टेशन बिल्डिंग और जो स्टेशन मास्टर आफिस का कार्या ले होता है वह यहाँ पर दिखाई दे र यह संबंधित जो स्टाफ निर्मान एजेंसी का उसके द्वारा किये जा रहे हैं और उमीद जता ही जा रही है इसी महीने इसका CRS डिजल इंजन की साहिता से किया जा सकता है 55 किलोमेटर इस सेक्षन की लंबाई है काफी विवादों में भी यह सेक्षन रहा खेर हम उसकी चर रतनापुर का एंड और इस तरफ पड़ता है गुड़ी और खंडवा का एंड और यह जो विशाल का पेड है इसकी थोड़ी छटाई यहां पर कर दी गई है पूरी तरह से इसको नहीं काटा गया है हमारे पूराने वीडियो में भी आप जो शुरू में आपने देखा उस श्टाफ कौर्टर वगेरा भी यहां पर बनाए गए है और प्रेपरेशन चल रही है रंगरोगन आधी का कार यहां पर लगभग हो चुका है अब प्लेटफार्म की और यह लोग कार्य करेंगे वहीं ट्रेक को लिंक करने का भी कार्य यहां पर चल रहा है टाइल्स लगान इंस्पेक्शन के लिए उप्योग की जाती तो दोस्तों अंततह लंबे समय के बाद ही आमला खुर्द स्टेशन की सुखत तस्वीरें आप सभी के समक्ष प्रस्तुत हैं अभिजीत बहुसार जी का हम आप सभी की ओर से भार व्यक्त करते हैं आशा जताई जा रही है कि यह जो कार्य है यह अच्छी तरह से संपादित हो ताकि जो CRS निरिक्षण हो उसमें किसी भी प्रकार की कोई गलती ना निकले और यहां से डेमो गाडियां चलाई जा सके इस बारे में अपनी राय हमें जरूर दें आप सभी का धन्यवाद